The torque of the force F equal to minus three i cap plus j cap five k cap acting at the point R seven i cap three j cap plus k को अब निकालना है टॉर्क। तो जब टॉर्क निकालना है तो ये होता है आर क्रॉस एफ़ होता है भैया, मेरी बात समझे कि नहीं? और जब वैल्यू लिखते हैं तो इतना बड़ा होता है तो हम लोग ऐसे लिखते हैं आई कैप जे कैप और के कैप लिखते हैं, मेरी बात समझे कि नहीं? उसके बाद हम क्या करते हैं, आर पहले है ना तो आर का कोफिशिएंट सेवन थ्री वन और एफ का कितना है जी माइनस थ्री और सॉरी यहाँ पर कितना है जी माइनस थ्री वन फाइव। इसका लिखने का तरीका आप कॉपी में प्रैक्टिस करिएगा, मैं थोड़ा सा लिख दे रहा हूँ लेकिन करेंगे शॉर्ट में। आई कैप लिखना है, उसके बाद माइनस जे कैप लिखना है, उसके बाद यहाँ पर प्लस के कैप लिखना है, ऐसे लिख लिया करो। आई वाले में आई को ऐसे ढक लो तो यहाँ लिखना है थ्री वन और यहाँ पे वन फाइव। जे वाले में जे को ढक लो तो सेवन वन, इसको मैं देखो ऐसे हाथ रख लेता हूँ, उसके बाद सेवन और वन लिख लेता हूँ, माइनस थ्री और फाइव लिख लेता हूँ, माइनस थ्री और फाइव लिख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ हाथ से ऐसे ढक लेते हैं सेवन थ्री, यहाँ लिख लेते हैं सेवन थ्री और मेरी बात समझे नहीं इस तरीके से बोलो जी। और कुछ लोग बच्चे क्या करते हैं, अभी पहले से बता दे रहा हूँ, जब ये तरीका बता रहा हूँ तो आप पूरा देख लीजिए। अभी मुझे एक चीज ध्यान से देखो, यहाँ पर फोर के कैप है, यहाँ माइनस सिक्सटीन के कैप है, यहाँ पर प्लस सिक्स सिक्स है और यहाँ तो यानी के वाला पोर्शन अगर मैं कैलकुलेट कर लूँ तो आंसर मैच कर सकता हूँ। यही मैं बता रहा था, एक सॉल्व करके आप आंसर मैच करा सकते हैं। तो ये प्लस के कैप है, इसको सॉल्व करना जरा, सेवन इंटू थ्री कितना होगा, seven minus minus three into three कितना हो जाएगा, माइनस का नाइन, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा k cap, seven plus nine, और नाइन और सेवन ऐड करेंगे तो सिक्सटीन के कैप आएगा, ये प्लस में, इसमें आ रहा है प्लस में, प्लस में आ रहा है, यानी इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो गया, सीधी सी बात।